दिल्ली की नई मुख्यमंत्री आतिशी ने सुमवार को पदभार संभाल लिया है वहें आज सुभे बारा बजे सीयम ओफिस गई और सभी ओप्चारिकताएं पूरी की इस दोरान आतिशी ने सीयम ओफिस में एक कुर्सी खाली छोड़ी और खुद दूसरी कुर्सी में बैठ बढ़ाएंगे तब तक ये कुर्सी इसी कमरे में रहेगी और केजरिवाल जी का इंतजार करेगी आज मैंने दिल्ली के मुख्यमंत्री का कार्यभार संभाला है जिम्मेदारी संभाली है आज मेरे मन की वही व्यता है जो भरत जी की थी जब भगवान श्रीराम 14 वर्ष के के लिए अयोध्या से वनवास पे गए और भरत जी को अयोध्या का शासन संभालना पड़ा है जिस तरह भरत जी ने 14 साल तक भगवान श्रीराम की खणाओं रखकर अयोध्या का शासन संभाला उसी तरह से आने वाले चार महीने के लिए मैं दिल्ली सरकार चलाओंगी भगवान श्रीराम ने अपने पिता जी द्वारा दिये गए एक वचन को निभाने के लिए 14 साल का वनवास विकार किया इसी लिए हम भगवान श्रीराम को मर्यादा पुर्शूर्तम कहते हैं उनकी जिन्दगी हम सब के लिए मर्यादा और नेतिक्ता की एक मिसाल है बिलकुल उसी तरह अर्विन केजरीवाल जी ने इस देश की राजनीती में मर्यादा और नेतिक्ता की एक मिसाल कायम की है पिछले दो साल से भारतीय जन्ता पाटी ने अर्विन केजरीवाल जी पर कीचड उचालने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी उन पर जूटे मुकद्द में लगाए उनको गिरफतार किया उनको छे महीने तक जेल में रखा चब अर्विन केजरीवाल जी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी तो उन्होंने कहा कि अर्विन केजरीवाल जी की गिरफतारी एक दुर्भावना के तहत हुई है शायद कोई भी और नेता होता तो मुख्यमंत्री के कुरसी पे बैठने से पहले दो मिनट भी नहीं सोचता लेकिन अर्विन केजरीवाल जी ने कहा कि मैं तब तक मुख्यमंत्री की इस कुरसी पे नहीं बैठूँगा चब तक दिल्ली के लोग उनकी इमानदारी पर भरोसा नहीं दिखाते हैं और उन्होंने मुख्यमंत्री पद्ज से इस्तीफा दे दिया लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री की कुर्सी ये कुर्सी अर्विन केजरिवाल जी की है मुझे पूरा भरोसा है कि फरवरी में चार महीने में जो आने वाले चुनाव हैं दिल्ली के लोग अपने प्यार के साथ, अपने आशिरवाद के साथ, अपने भरोसे के साथ फिर से अर्विन केजरिवाल जी को मुख्यमंतरी की कुरसी पर बठाएंगे तब तक ये कुरसी इसी कमरे में रहेगी, अर्विन केजरिवाल जी का इंतसार करेगी धन्यवादा